आपका स्वागत है और मैं सुहाना तो कैसे हैं आप अच्छी होंगे हम भी हां पर अच्छे हैं तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत अमेजिंग सी एक रेसिपी लेके आई हूं बहुत जटबट से बनने वाली जैसे मैं देती हूं आपको ऐसे टाइम पर हम लोग भ तो खाना चाहेंगे यमी से फ्राइड राइस तो आए मेरे किचन में देखते हैं इसकी रेसिपी तो आज हम बनाने जा रहे हैं चाइनीज फ्राइड राइस जो बहुत इजी है जटबट से बन जाते हैं तो यह मैंने दो कप चावल लिया लग भग आधा किलो चावल इसक चावल की कॉलटी तो आदे गंटे पहले सोख करना बहुत ज़रूरी है तब इसका अच्छा रिजल्ट आता है यह कुछ वेजी इसलिए मैंने शिमला मिर्च है एक शिमला मिर्च है बड़ी साइस की और यह है प्यास एक मतलब एक कटोरी जैसे प्यास है मैंने मेरे में तो है यह सुर्ट है टान यह की मतलीख में का लाखि लिया यह वाइड़ं पियाज अर यह यह फिो ठिलम आगे तो हरी प्याज में है तो आप नॉम भी प्यास ले झाहा है कोई प्रॉप्लम नहीं है एक चमज मैंने लहसन का पेस्ट अद्रक का पेस्ट नहीं दिया है लहसन का कुछ सॉस है मेरे पास चिली सॉस है और विनेगर है और टमाटो कैचप है तो यह है और सॉल्ट लगेगा बस तो चलिए सबसे पहले हम अपने चावल को उबाल लेते हैं ॉ थंच में रखोड़ा भी पाने डाल दूगी मैं और रखोड़ हमें डबल दालना है ताकि चावल खुल गरणोबाल Bong चावल दाव देती हूं अपने आपको न एक उबाल आने देना है लगभग 5 मिनट आपको चावल को पकाना है या फिर अगर आपको अंदाजा हो तो आप 70-80% तक इसको कोग करेंगे नहीं तो आपको टाइम के कोडिंग 5 मिनट इसको पकाना है और अगर आपके पास 20 चावल है रात के बचे वह तो और अच्छी बात है उससी अपना इसको जड़ा दिया है यह देखिए इसके अंदर वा आ गया है बस 1 मिनट और हम इसको पर करेंगे और फिर चान लेंगे और चानना आपको कैसे है मैं आपको बताती हूं सब निकल जाए बस यह देखिए स्टेज पे आपको छान लेना है बस इससे जाद आपको कुक नहीं करना है क्योंकि यह ओवर्चुक हो जाएगा वह बिल्कुल भी अच्छा नहीं देगा बनने में और खाने में हमारे चावल टूपना ने चाहिए अबमोग्सका चान लेते ह आपके पास इस टाइब की कोई खाली हो या फ्लेट हो तो आप इस पे अपने चावल को ऐसे फैलाना है ताकि बिल्कुल जल्दी से थंडे हो जाएं इसमें पानी आपको रिंज नहीं करना है बस अपने चावल को ऐसे फैला देना है और आप पंक्य की नीचे रख दीजिए ताकि बिल्कुल ठंडे हो जाएं और बिल्कुल ठंडे होने के बाद आपको इस पे काम करना है तो मैं इसको फैन के नीचे रख रही हूं ठंडे करने के लिए और यह देखिए आप कितना अच्छा चावल एक-एक बिल्कुल ग्रेन हो गया है और यह और बिल्कुल भी नह तो जलिए जल्दी से फाइनल हम प्रिपरेशन कर लेते हैं और जटपट से अपने चाइनीज चावल बनाते हैं चाइनीज फ्राइड राइस तो मैंने सेम कड़ाई को वाश करके तक दिया है इसमें ऐसा कुछ नहीं आप किसी में भी बना सकते हैं नॉंस्टिक में भी और वैसे भी बना सकते हैं तो इसको थोड़ा सा हम गरम करेंगे और इसमें हम आयल डालेंगे एक चमच में आयल डालोंगी जादा आयल हमें नहीं डालना है क्योंकि इसमें जादा आयल नहीं लगता है लगभग एक चमच अच्छे से गरम होने देंगे। देख रहे हैं आप मैंने ओयल कितना कमला डाला है। अच्छे से इसको गरम कर लेंगे। और चाइनीज को किन थोड़ी फास्ट होती है। तो मैं इसमें डादमी हमारा लसन। फ्लेम हमारा हाय रहेगा, फ्लेम आपको लो नहीं करना, अच्छे से भीनेंगे, रॉल स्मेल चलिए चाहिए बस इसकी, और वेजीज ना आप अपने अपने अकॉर्डिंग और भी डाल सकते हैं, केरट हो गया और कॉन हो गए, तो वेजीज आप इसमें और भी बढ़ा सकते हैं, यह देखिए, हमारे रसन हो गया है, हम डाल देखिए, प्लेम यह पास्त है, यह देखिए, लो नहीं करना आपको, कोशीज में थोड़ा सा फ्रंच हो हैना चाहिए, हम डालेंगे हमारी हरी प्यास का जो वाइट पोर्शन दिखाया का मैंने वो, और इनको नो बहुत जादा टाइम नहीं लगता है, हम डालेंगे शिल्णा में, और अपने शॉल डालेंगे इसके ऊपर, ताकि हमारी रैडी में खिंद शॉल तक करना जाए, बहुत जादा नहीं जाला है, थोड़ा ही डाला है, अगर आपको बहुत जादा क्रंच पसंद है तो आप बहुत जादा क्रंच भी कर सकते हैं, यह थोड़ा सा कम पसंद है, इसलिए मैं कम बनाऊगी, तो देखे, अब आपको क्या करना है, इसमें डालने हैं चावल, आपको अपनी सब्दियों की वेजी के ऊपर ही चावल डाल दे हैं, सॉसेज इसमें अभी नहीं मिलानी है, पहले हम अपने राइस डाल देंगे, अब इसके ऊपर हम सॉसेज डालेंगे, चिली सॉस डालेंगे हम, आप कितनी, बतलब कितना आप तीखा पसंद करते हैं, उसके अकॉर्डिंग ले आप चिली सॉस डालेंगे, रेखिए, एक चमस लगबग मैं सॉय सॉस डालूँगी, विनेगर भी आप उपने अकॉर्डिंग भी डालिएगा, कि कितना आप खटा पसंद करते हैं, तो मैं हाफ और अगर आपको थोड़ा सा स्वीटनेस में चाहिए, तो आप इसके अंदर सॉस भी मिला सकते हैं, अब हम इसको अच्छा सा स्टर देंगे, जैसे फोल्ड करते हैं केव को बस ऐसे, बहुत जादा हमें इसको ऐसे नहीं चलाना है, देखिए, जीचे हमें टीच्फर टीब हिए, इस उटजिय और मिलांई, तो से लोर घेफिए, पाद़ एड़िँश्सस पच्छा, बल्टoney, नजिए बु एमद्टनियों चिए, फ्सकते हैं तो जीफरा capable एब हैं, तोन गैसा बल्चब of आस्मग्दीउ में पहिस्टोःे court थोड़ी सी में डालूंगी अनियन के जो ग्रीम पार्ट था वो क्योंकि इसको ऐसे गलाने की ज़रूद नहीं पढ़ दिये देखें थोड़ी सी डालूंगी में तमाटी कैचा अगर आपको कम लगेगा सॉल्ट तो आप सॉल्ट भी स्टेज के एड़ कर सकने हमारे चावल बहुत अच्छे से हो चुके हैं तो जो गर्माई होती है उसमें ही हो जाते हैं थोड़ा साने सॉल्ट आट कर दूगी इस अब रखाते हैं कर दूदेखें या जो फॉबर हैं कर दो दो या रह जाते हैं और कयो कर दो कम दो आड़ी तेंट के इसको डग दुब तो चलिए इसको आप सर्फ कर लेते हैं हमारी यमी सी फ्राइड राइस को तो घर्मा गरम हमारे फ्राइड राइस स्पॉर्ट पे हम सर्फ करेंगे और मेहमानों को अपने घरवालों को खिलाएंगे जो बहुत ज्यादा खुश होने वाले हैं थोड़ा सा हम गानिश करेंगे आप इसके नतर पनीर भी डाल सकते हैं पनीर से थोड़ा सा गानिश कर दूंगी यह देखिए हमारी यमी से फ्राइड राइस है गाइस तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी फ्राइड राइस की जो बहुत टेस्टी और यमी बने थे क्योंकि हम लोग उसको खा चुके हैं और बहुत टेस्टी बरे थे और जितनी भी वेजीज है आपके गर में आप डाल सकते हैं तो मैंने यह चीज नहीं डाली थी ल मसाले आपके अकॉर्डिंगली हो सकते हैं लेकिन वेथट जो है वह सेम रहता है प्लीज मस ट्राय करना और बताना आपको कि मेरी वीडियो कैसी लगी और अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना शेयर करना कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना और फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाबाय टेक केर अपना खयाल रखिए घर पर रहिए सेफ रहिए और अगर जरूरी काम नहीं हो जब तक आप बाहर बिलकुल नहीं जाना तो मिलते हैं ने